दोस्तों, आज हम Edmund Spenser का sonnet 75 one day I wrote her name upon the strand को डिस्कस करेंगे। यह सोनेट Edmund Spenser के 89 सोनेट्स की एक सीरीज में पब्लिश हुए थे। 89 सोनेट्स की इस सीरीज को Edmund Spenser ने amoretti टाइटल दिया था। amoretti एक इटालियन वर्ड है जिसका मीनिंग होता है लिटिल लव पोइम्स। दरअसल Edmund Spenser की एक बिलव्ड थी जो उनकी फियांसे भी थी, उनका नाम एलिजाबेथ बॉयल था। उनके प्रति Edmund Spenser ने अपने प्रेम को प्रकट करने के लिए 89 सोनेट्स लिखे थे। यही 89 सोनेट्स आगे चलकर amoretti एंड एपिथैलेमियन टाइटल की बुक में 1595 में पब्लिश हुए थे। इस सोनेट का पोइटिक फॉर्म इटालियन सोनेट या इंग्लिश सोनेट की तरह नहीं है, ये एक spenserian sonnet है। इस सोनेट के फॉर्म को स्पेंसर ने खुद ही ईजाद किया था, इसलिए इस फॉर्म को spenserian sonnet कहते हैं। इसमें 3 क्वार्टेन्स व 1 कपलेट होता है, वह Meter आयम्बिक पेंटामीटर होता है। इसकी rhyme scheme A B A B, B C B C, C D C D, E E होती है। इस Rhyme Scheme की खास बात यह होती है कि इसमें प्रत्येक क्वार्ट्रेन की Rhyme Scheme अपने पिछले क्वार्ट्रेन की लास्ट राइम से शुरू होता है, यानी इसमें प्रत्येक क्वार्ट्रेन अपने से पिछले क्वार्ट्रेन की लास्ट राइम से जुड़ा होता है। पोइट Edmund Spenser इस पोइम के द्वारा अपनी प्रेमिका एलिजाबेथ बॉयल को अमर करना चाहता है। इस पोइम के अनुसार पोइट और उनकी बिलव्ड एलिजाबेथ बॉयल दोनों समुद्र किनारे बीच पर बैठे हैं। तो शुरू करते हैं इस पोइम को। One day I wrote her name upon the strand. एक दिन मैंने समुद्र किनारे रेत पर उसका नाम लिखा। स्टैंड का मतलब बीच यानी समुद्र किनारा। But came the waves and washed it away. लेकिन समुद्र से लहरें आई और इसे बहा ले गई। अर्थात पोइट ने जो अपनी प्रेमिका का नाम रेत पर लिखा था उसे लहरों ने मिटा दिया, लहरें इस नाम को मिटा देती है। Again I wrote it with a second hand. एक बार फिर मैंने उसके नाम को दोबारा लिखा। यहाँ सेकंड हैंड का मतलब दूसरा हाथ नहीं है, ऐसा नहीं है कि इस पर पोइट ने दूसरे हाथ से लिखा हो। सेकंड हैंड का मतलब है उसका सेकंड अटेम्प्ट, यानी उसने दूसरी बार लिखने का प्रयास किया। But came the tide and made my pains his prey. But came the tide, लेकिन पानी का बहाव या लहरें आई। टाइड का मतलब पानी का बहाव या लहरें या समुद्र में उठने वाला ज्वार। And made my pains his prey, और इस लहर ने, इस ज्वार ने मेरे प्रयास को अपना शिकार बना लिया। यहाँ पेंस का मतलब है अटेम्प्ट यानी प्रयास, इसका मतलब दर्द नहीं है। अगर पेन सिंगुलर फॉर्म में हो तो उसका मीनिंग दर्द होता है, अगर ये प्लूरल फॉर्म में हो तो यानी पेंस हो, जैसे कि यहाँ है, तब इसका मीनिंग प्रयास हो जाता है। यहाँ इसका मीनिंग अटेम्प्ट यानी प्रयास है और प्रे का मतलब होता है शिकार। पोइट यहाँ कहना चाहते हैं कि मैंने जब दूसरी बार प्रयास किया तब भी समुद्र की लहरों ने मेरे प्रयास को अपना शिकार बना लिया, अर्थात इस बार भी नाम को मिटा दिया। यहाँ इस पोइम का फर्स्ट क्वार्टर पूरा हो जाता है। देखते हैं next quatrain. Vain man said she that dost in vain essay a mortal thing so to immortalise. इस लाइन में पोइट को उसकी बिलव्ड उसे रेत पर नाम बार बार लिखते हुए देखकर कहती है कि हे वैन मैन यानी बेकार आदमी, तुम जो कर रहे हो वो व्यर्थ प्रयास है, तुम एक नश्वर चीज़ को अमर करने का प्रयास कर रहे हो। वैन का मतलब व्यर्थ और असे का मतलब प्रयास, व डोस्ट वर्ब डू का आर्केइक फॉर्म है। For I myself shall like to this decay, क्योंकि मैं स्वयं इसी तरह नष्ट हो जाऊंगी। डीके का मतलब समाप्त होना या नष्ट होना। And eke my name be wiped out likewise, और मेरा नाम भी इसी तरह मिट जाएगा। एक मीन्स ऑल्सो व लाइकवाइज का मतलब होता है ठीक वैसे ही। यहाँ इस पोएम का सेकंड क्वार्टर पूरा हो जाता है। देखते हैं नेक्स्ट क्वार्टर। इस क्वार्टर में पोइट अपनी प्रेमिका की बात सुन सुनकर उसको बोलता है और कहता है कि not so could I let baser things devise to die in dust but you shall live by fame. Not so, ऐसा नहीं होगा। कोड आई मैंने कहा, यानी पोइट ने अपनी प्रेमिका से कहा कि ऐसा नहीं होगा जैसा तुम बोल रही हो। कोड का मतलब सेड यानी कहा। लेट बेसर थिंग्स डिवाइज, कि जो चीज़ें निम्न कोटि की या महत्वहीन होती है वही चीज़ें नष्ट होती है या समाप्त होती है। यहाँ बेसर का मतलब निम्न या महत्वहीन व डिवाइज का मतलब नष्ट होना, समाप्त होना, छोड़कर चले जाना। आगे कहते हैं my verse your virtues rare shall eternise, अर्थात कि मेरी कविता तुम्हारे दुर्लभ गुणों यानी तुम्हारी विशेषता को अमर कर देगी। वर्चू का मतलब गुण, रेयर का मतलब दुर्लभ व इटरनाइज का मतलब होता है अमर बना देना। And in the heavens write your glorious name, और यह कविता तुम्हारा नाम शान से स्वर्ग में लिख देगी, न कि रेत पर। ग्लोरियस का मतलब शान से व हेवन का मतलब स्वर्ग। यहाँ इस पोएम का लास्ट क्वार्टर पूरा हो जाता है। देखते हैं नेक्स्ट स्टेंजा जो इस पोएम का कपलेट है। Where when as death shall all the world subdue, poet कहते हैं जहाँ एक और इस दुनिया को मृत्यु कंट्रोल करती है, यानी इस पूरी दुनिया पर मृत्यु का नियंत्रण है। सबड्यू का मतलब होता है नियंत्रण रखना। Our love shall live and later life renew, हमारा प्यार जीवित रहेगा और लेटर यानी हमारे मरणोपरांत इसे नया जीवन मिलता रहेगा। इन लाइंस में पोइट कहना चाहते हैं कि इस दुनिया में सभी लोग एक दिन मृत्यु को प्राप्त हो जाएंगे, लेकिन हमारा प्यार इस पोएम के द्वारा हमेशा जीवित रहेगा।
इस पोइम के द्वारा हमारे प्यार को जीवन मिलता रहेगा। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो अच्छी बनी है तो लाइक करके ज़रूर जाना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.